नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे YouTube channel में। मैं आशा करती हूं कि आप सभी कुशल होंगे। आज के इस वीडियो में हम GK के 10 महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखेंगे। यदि आप लोगों को इन प्रश्नों का उत्तर पता हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। आपका क्वेश्चन नंबर एक है, स्टैनली कप किससे संबंधित है? ऑप्शन ए बैडमिंटन से, बी बास्केटबॉल से, सी गोल्फ से, डी आइस हॉकी से। सही आंसर है डी आइस हॉकी से। आपका क्वेश्चन नंबर दो है, डायनासोर का कब्रिस्तान किसे कहा जाता है? ऑप्शन ए चीन, B Montana, C Argentina, D Brazil. सही आंसर है बी मोंटाना। आपका क्वेश्चन नंबर तीन है, किस ग्रीन हाउस गैस से ओजोन प्रदूषण नहीं होता? Option A methane, B carbon monoxide, C nitrogen oxides, D जलवाष्प। सही आंसर है डी जलवाष्प। आपका क्वेश्चन नंबर चार है, Tata Institute of Fundamental Research कहाँ स्थित है? Option A Bengaluru, B Kolkata, C Delhi, D Mumbai. सही आंसर है डी मुंबई। आपका क्वेश्चन नंबर पाँच है, पद्मश्री पुरस्कार पाने वाली पहली भारतीय अभिनेत्री कौन थी? Option A Smita Patil, B Nargis Dutt, C Meena Kumari, D Madhubala. सही आंसर है बी नरगिस दत्त। आप सभी रोजाना इसी तरह के वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकॉन को ऑन कर दे। आपका क्वेश्चन नंबर छह है, भारत को पोलियो मुक्त कब घोषित किया गया? ऑप्शन ए मार्च 2014, बी मार्च 2015, सी मार्च 2016, डी मार्च 2017।
सही आंसर है ए मार्च 2014। आपका क्वेश्चन नंबर सात है, भारतीय सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना किस वर्ष हुई थी? ऑप्शन ए वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस, बी वर्ष उन्नीस सौ पचास, सी वर्ष उन्नीस सौ इक्यावन, डी वर्ष उन्नीस सौ बावन। सही आंसर है बी वर्ष उन्नीस सौ पचास। आपका क्वेश्चन नंबर आठ है, भारतीय संविधान का चौथा अध्याय किससे संबंधित है? ऑप्शन ए राज्य के नीति निर्देश तत्व से, बी संसद, सी संघीय न्यायपालिका से, डी मानवाधिकार। सही आंसर है ए राज्य के नीति निर्देश तत्व से। आपका क्वेश्चन नंबर नौ है, किस मुगल शासक ने अपनी आत्मकथा फारसी में लिखी है? Option A Babur, B Akbar, C Jahangir, D Aurangzeb. सही आंसर है सी जहांगीर। आपका क्वेश्चन नंबर दस है, मोती मस्जिद का निर्माण किसके शासनकाल के दौरान किया गया था? ऑप्शन ए अकबर के, बी जहांगीर के, सी शाहजहां के, डी औरंगाबाद के। सही आंसर है सी शाहजहां के। अब ये क्वेश्चन आप लोगों के लिए, आप सभी इसका आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। किस बादशाह के दरबार में सर्वाधिक हिंदू पदाधिकारी थे? Option A Humayun, B Akbar, C Jahangir, D Aurangzeb. सही आंसर क्या होगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। अगर आप लोग इन प्रश्नों का PDF डाउनलोड करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए टेलीग्राम चैनल के लिंक से कर सकते हैं। और आप सभी लोग वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर कर दीजिए। यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकॉन को ऑन कर ले ताकि नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक जल्द ही पहुंच पाए। धन्यवाद।